तो सुबह जैसे ही उठाए कि एक खुशकबरी तो मिला कि क्लास हम लोग का सिस्पेंट हो गया है लेकिन कंप्यूटर क्लास जा नहीं पाए क्योंकि राज से ही पहुंच जादा बारिस आ रही थी अभी बारा बजे के आसपा सो रहे टाइम और अभी तक बारिस जो है खतम और मेरा मोबाइल फोन है तो कॉलिटी बिल्कुल अच्छी नहीं आएगी इसलिए मैं घर में जाता सूट में करता है तो मैंने सोचा कि आज के कॉंटेंट बनाने के लिए और बहुत दिन से बारिस वाले मोसम में मैंने कभी हम लोग के लाइम स्टोन माइन्स जो पास में ह आप लोग सोच रहोंगे कि मैं एकले क्यों आया लेकिन एकले आने का रिजन यह था कि अभी हम लोग छोटे यूट्यूबर है तो हम लोग को कोई इतना सुर्पोर्ट करेंगा नहीं इस टॉपिक को साइड में रखते हैं मैं इतना पास में रहता हूं लेकिन मैं कभी यहा आप लोगा की चलो देख के आते हैं कि जब बारिस आती है तो इधर का मोसम कैसा होता है और देखने में कैसा लगता है अब फाइनली में जिस जगह के बात कर रहा है तो वहां पर पर तो मैं पहुंच गया हूं लेकिन मैं ऐसा भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इस टाइम में ऐसा भी वी देखने को मिलेगा लेकिन बहुत ज़्यादा मेरे को आभी मैं अपने आपको लग्की कर रहा हूं अब फिलाल तो पहुंच गए वहां पर अब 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 फाइनली इधर का जो व्यू है मेरे को बहुत ही अच्छा लग रहा है इधर आकर हम लोग प्राई यहां पर आते हैं लेकिन ऐसे टाइम में कभी नहीं आयते लेकिन आज ट्रा तो इस साइड वाले जगे को तो मैंने पूरा देख लिया है कि जो पीछे साइड में जाने का सोच रहते हैं उधर तो अभी नहीं जाएंगे क्योंकि बहुत लोग वहां पर नहां रहें तो थोड़ा ठीक नहीं लगेगा तो उपरी साइड में रहते हैं पारिस के सौंड चुनके आपको पता चली रहाँगा कि कितना जदा बारिस आ रही है अगर मेरा तव्यत खराब नहीं होता जल्दी वर्था बारिस में बिंग बिंग कहीं जाते लेकिन मेरा ठोड़ा साइड ठंडा होने के वज़ए से बहुत ज़दा तव्यत खराब हो ज चला गया वो बीडियो को पसंद आया हो तो आज के लिए बस इतना ही तो मेरे देंग नहीं ब्रॉक के साथ अब ही कि लिए बाइब बाइब